तो बताओ आज कृष्ण के बारे में खोल दो पोल पट्टी के को बच्चों।
देखो जी ज़िंदगी भी वो मस्त जीवे है। यहाँ कोने कोई चीज़ को प्रेशर।
कि भाई आपकी लाइफ बना लो माँ कहीं कर लो। अच्छा पढ़ लो तो आपकी लाइफ बना लो नहीं तो ये डोलता डोलता और कीजिए।
घर पे नहीं होती पढ़ाई, सच में बिल्कुल भी पढ़ाई नहीं करी घर पे। और मतलब इलेवेंथ भी डूब गई, साथ में ट्वेल्थ भी आधी डूब गई।
तो सीकर नहीं क्यों चुने क्योंकि जयपुर तो थारे बहुत पास में है।
जयपुर पास में तो है, पर पढ़ाई का माहौल सीकर में ही है। जयपुर में क्या है, क्लब, बार, पब, ये पूरी दुनिया को पता है। और वहाँ पर गलियों के अंदर बच्चे घूमते रहते हैं और उसके कारण बर्बादी हो जाती है।
जीसीआई थे चुने और भी कोचिंग तो बहुत ही।
कोचिंग बहुत थी, पर मेरा जो बड़ा भाई था उन्होंने जीसीआई से सिलेक्शन लिया और जीसीआई के अंदर हमारे सर प्रदीप बुडानिया जी, वो मोटिवेशन अच्छा करते हैं और राह भटकने नहीं देते।
राम राम जी मुख jhalko rajasthan पर थारो बहुत बहुत स्वागत है। जयपुर आमेर तहसील के अंदर ही रायथल गांव है, बठे में आई हूँ और मेरे साथ में ही कृष्ण है और कृष्ण के 690 नंबर बनया है, 725वीं ऑल इंडिया रैंक आई है, नीट की परीक्षा दी ही। अभी कृष्ण है, कृष्ण की पूरी फैमिली है, तो सबसे पहले तो हम बातचीत करांगा। हाँ जी नमस्ते।
नमस्ते,
सबसे पहले अपने बारे में बताओ।
मेरा नाम कृष्ण कुमार शर्मा है। मैं गत वर्ष जीसीआई के अंदर पढ़ा करता था। मेरे ऑल इंडिया रैंक 725 और मार्क्स है 690 आउट ऑफ 720।
शुरुआत तो पढ़ाई लिखाई कठे हुई?
शुरुआत की पढ़ाई लिखाई मेरे खुद के गांव रायथल से हुई।
हम्म।
फिर इस स्कूल में इतनी अच्छी पढ़ाई नहीं होने के कारण मुझे मुकुंदपुरा भेजा गया। फिर वहाँ पर सेवन्थ क्लास तक पढ़ा। फिर एट्थ से मैंने आईपीएस में पढ़ाई करी। फिर लॉकडाउन लग गया था टेंथ के बाद, इसलिए मेरी फाउंडेशन भी नहीं हो पाया और घर पे ही इलेवन ट्वेल्थ भी थी। ट्वेल्थ के बाद फिर मुझे लगा कि मुझे बाहर जाना चाहिए। फिर मेरे घर वालों ने भी प्रोत्साहन किया, मैं फिर बाहर गया। सात आठ महीने के परिश्रम के बाद फिर एग्ज़ाम हुई और उसके अंदर आपको पता है परिणाम।
एक साल के अंदर ही इतना अच्छा रिजल्ट आयो।
हाँ, मतलब पढ़ने में शुरुआत से ही मैं अच्छा था, मतलब मेहनती था, तो थोड़ी बहुत मेहनत करी और ज़्यादा प्रेशर था नहीं घर वालों का, इसलिए आराम से निकल गई।
टेंथ और ट्वेल्थ में कितना परसेंट होगा?
टेंथ के अंदर थी 94.33 परसेंटेज और ट्वेल्थ के अंदर थी 95.66 परसेंटेज।
जब एक घरा पढ़ाई करा करता लॉकडाउन के अंदर कितनों के समझ में आता?
हकीकत तो ये थी कि हमने ऑनलाइन करा भी था, सब्सक्रिप्शन लिया था इंस्टीट्यूशन का, बट घर पे नहीं होती पढ़ाई, सच में बिल्कुल भी पढ़ाई नहीं करी घर पे। और मतलब इलेवेंथ भी डूब गई, साथ में ट्वेल्थ भी आधी डूब गई।
यानी कि ऑनलाइन के चक्कर में सबकी खंडर बंडर ही होगा।
हाँ, सबका ही हुआ है, सबका नुकसान हुआ है।
अच्छा,
इसलिए जो ट्वेंटी वन ट्वेंटी टू का बैच रहा है वो मतलब अभी भी मात ही खा रहा है और अभी भी काफ़ी टाइम लगेगा उनको।
कितना भाई बहन हो आप?
मेरे एक और भाई है खास।
अच्छा, तो भाई के करी?
वो एमबीबीएस कर रहे हैं विशाखापट्टनम से।
तो दोनों भाई डॉक्टर बनाना जा रहे हो?
हाँ हाँ, क्योंकि देखते हैं अब समाज के अंदर डॉक्टर्स की वैसे कमी तो है नहीं, हर साल बनते जा रहे हैं, पर अच्छे डॉक्टर्स की कमी महसूस होती है, कभी कैंसर के अंदर, कभी हार्ट के अंदर, कभी न्यूरो के अंदर।
क्यों?
तो अच्छे अच्छे डॉक्टर आए ताकि हमारा ग्रामीण क्षेत्र भी आगे बढ़ सके।
तो थाने स्पेशलिस्ट बनना होगा तो?
हाँ, आगे बनना तो है।
किस चीज़ का?
कैंसर का ही बनना है।
कैंसर के बारे में कुछ थान पतो भी है कि भैया? थे मतलब
कैंसर पता है, इसको ऑन्कोलॉजी स्टडी कहा जाता है बेसिकली। और ये कैंसर के अंदर ट्रीटमेंट होते हैं रेडियो जैसे कि कीमो और ऑपरेशन सर्जरी से भी करे जा सकते हैं, ऐसे आगे पढ़ाया जाता है।
सुनी है कि भाई कैंसर को कोई इलाज को नहीं, इंसान की लास्ट मरती हुआ है।
अब नहीं, इनिशियली स्टेजेस में हम इलाज कर सकते हैं, पर अगर आगे पहुंच चुका है, वो अगर स्प्रेड हो रहा है धीरे धीरे, अगर मैलिग्नेंट है, फिर उसका कोई इलाज नहीं, फिर इंसान का मरना लगभग निश्चित है।
जब अठ्याऊं थे सीकर गया तो सीकर नहीं क्यों चुने, क्योंकि जयपुर तो थारे बहुत पास में है।
जयपुर पास में तो है, पर पढ़ाई का माहौल सीकर में ही है। जयपुर में क्या है, क्लब, बार, पब, ये पूरी दुनिया को पता है, और वहाँ पर गलियों के अंदर बच्चे घूमते रहते हैं और उसके कारण बर्बादी हो जाती है। सीकर के अंदर माहौल अच्छा है, हालांकि उधर भी थोड़ी सी समस्याएं तो रही, बट कोई नहीं, अगर खुद के कंट्रोल है तो आप कहीं पे पढ़ सकते हैं।
समस्या मतलब?
समस्याएं जैसे कि वातावरण का, हम जहाँ रहते हैं ज़रूरी नहीं है कि बच्चे भी हमारी तरह ही मिले, हमें अनेक प्रकार के बच्चे मिलते हैं, जैसे कि झुंझुनू की तरफ के, कोटा की तरफ के, और बाड़मेर, बूंदी, यहाँ के बच्चे भी मिलते हैं और देखते हैं हम उनको।
क्या झुंझुनू का टावर क्या कहीं?
सब सही है, मतलब भाषा अच्छी है उनकी, अच्छी लैंग्वेज।
तो मैं भी झुंझुनू वाली बोलने लग रही हूँ।
हाँ,
<laughs> तेज ही क्या झुंझुनू वाला? तेज ही हैं के तेज पनो देखियो?
थोड़े तेज होते हैं। देखे तो बहुत सारे हैं, मतलब खूब तेज होते हैं, अपने आप में बहुत टैलेंटेड भी होते हैं, अगर वो पढ़ाई करना चाहे तो बहुत आगे जा सकते हैं।
जीसीआई थे चुनी और भी कोचिंग तो बहुत ही।
कोचिंग बहुत थी, पर मेरा जो बड़ा भाई था उन्होंने जीसीआई से ही सिलेक्शन लिया है, और जीसीआई के अंदर हमारे सर प्रदीप बुडानिया जी, वो मोटिवेशन अच्छा करते हैं और राह भटकने नहीं देते। उनका कंसेप्ट तो सिंपल है कि बस पढ़ते रहो, एक दिन मुकाम मिल जाएगा। तो इससे कॉन्फिडेंस हमेशा बना रहा।
कोचिंग की आप बात करा तो कोचिंग के अंदर के माहौल?
कोचिंग के अंदर देखो बच्चे तो हर जगह के मिलते हैं और हर प्रकार के बच्चे मिलते हैं, बिगड़े हुए भी मिलते हैं, सुधरे हुए मिलते हैं। संगति हमें अपने आप को डिसाइड करनी पड़ती है कि आपका जो ग्रुप होगा वो कैसा होगा। कोचिंग के अंदर वातावरण अच्छा था, टीचर्स अच्छे थे, मेंटर अच्छे थे और सब सोशली सब अच्छा था। कोई ऐसा नहीं था कि आपको आके डिस्करेज करे। बस अगर आप पढ़ने वाले हो तो सब जगह सही है। और कोचिंग तो वैसे मेरे हिसाब से मेरी कोचिंग जीसीआई बेस्ट है।
रूटीन के रिया कर तो आपको?
रूटीन देखिए, थोड़ा मैं आलसी रहा हूँ, थोड़ा आलसी था मैं, इसलिए सुबह आराम से उठा करता था। तो मेरा सिंपल था कि नींद तो पूरी लेनी, फिर उठना है, ब्रेकफास्ट करना है, नहाना धोना है और फिर वापस पढ़ने बैठ जाना है, कोचिंग जाना है, वापस आना है, फिर थोड़ा आधी एक घंटे का नैप लेना है और उस नैप के बाद फिर पढ़ाई कंटिन्यू, खाना खाओ और खाने के बाद थोड़ी देर इधर उधर टहल लेना चाहिए ताकि खाना पच जाए और हैवी महसूस नहीं हो। फिर पढ़ने बैठ जाओ और टाइम होते सो जाओ।
फैमिली को कितना सपोर्ट रही है?
फैमिली का मेरे बड़े भाई का बहुत सपोर्ट रहा है क्योंकि वो पहले से ही इन सिचुएशन से गुजर चुका है। हालांकि उसे दो साल लगे थे तैयारी के अंदर, इसलिए उसने मुझे बताया अपना अनुभव और उन्हीं अनुभव के कारण मैं आज इस मुकाम पे हूँ।
ताऊ जी ही, ताई जी ही और भी आसपास का लोग ही भाई के कुछ बोलिया करता?
इन्होंने हमेशा मेरा आत्मविश्वास बढ़ाया कि तू कर सकता है, तू कर सकता है। और मुझे भी लगा अगर ये लोग बोल रहे हैं मेरे बारे में तो मुझे तो यकीन होना चाहिए ना खुद पे, तो इन्होंने हमेशा मेरा सपोर्ट किया है।
नर्वसनेस होती तो?
नर्वसनेस हाँ, कभी कभार जब मैं पहली बार जीसीआई में एग्ज़ाम दिया तो वहाँ पर भी नर्वसनेस थी, वहाँ पर भी अच्छे नंबर आए, फिर फिर ऐसे चलता रहा, फिर धीरे धीरे नर्वसनेस जाती रही और एग्ज़ाम के दिन भी मैं गया तो थोड़ी बहुत नर्वसनेस थी और थोड़ी एनग्जाइटी के कारण वोमिटिंग हो गई और उसके कारण थोड़ा सा पेपर के अंदर इम्पैक्ट पड़ा है।
हम्म। यानी कि 690 नंबर आया ही तो मन लगा है 700 टच कर देता।
जी कर चुका था, पर क्या हुआ जो ओमार थी उस टाइम पे प्रेशराइज इतना ज़्यादा था कि मैंने दो घंटे के अंदर पेपर को ख़त्म कर दिया।
और कितना घंटा हो पेपर?
पेपर आता है तीन घंटे बीस मिनट का।
अ, इतनी तावड़बाजी में भाज्या गया?
तावड़बाजी नहीं थी जी, वो जब से मैं जीसीआई में गया था तो टेस्ट सीरीज़ के हिसाब से मैंने अपने आप को इस तरह ढाल दिया था कि पेपर को स्पीड में करना है ताकि अगर एग्ज़ाम के अंदर पेपर थोड़ा लेंदी भी आता है तो मैं उसको कवर कर सकूँ। इस आदत के कारण फिर धीरे धीरे वही चलता रहा और आखिरी के अंदर भी वही हुआ, स्पीड से पेपर के चक्कर में दो घंटे के अंदर पेपर कंप्लीट हुआ। फिर मैं एक घंटा उसको अच्छे से वापस देखा, पर फिर भी गलतियाँ तो हो ही जाती है और गलतियाँ थी कि सात सौ पाँच तक आ रहे थे मेरे नंबर, बट ओमार फिलिंग के टाइम पे हाथ स्लिप होने के कारण कुछ क्वेश्चंस गलत हो गए, तीन क्वेश्चंस का फ़र्क पड़ा, इसलिए मैं छः सौ नब्बे पर अटक गया।
नीट की तैयारी कर रहे हो कोई भी तो बिन कौन सी कौन सी बातों का ध्यान रखना?
नीट की तैयारी कर रहा है तो सिंपल सी एक ही बात है कि ये जो रेस है, ये नीट जो रेस है वो घोड़ों की रेस नहीं है। यहाँ पर आई क्यू मैटर नहीं करता, यहाँ पर मैटर मैटर करता है कि आपके अंदर पोटेंशियल कितना है। अगर आप खुद में जज्बा है कि आप कर सकते हो, डेली का डेली पढ़ सकते हो, अपनी पढ़ाई के प्रति कंसिस्टेंट रह सकते हो और इच्छाओं का दमन करते हुए आप पढ़ोगे तो आपको रिजल्ट तो मिलेगा ही। उतने ही लाने का, अगर पिछले टेस्ट में आपके तीन सौ पचास आए और आगे वाले भी सोचो तीन सौ पचास तक लाना है, फिर वो तीन सौ पचास भी नहीं आएंगे। हमेशा ऊंचे की सोचनी चाहिए, हमेशा अपने मार्क्स बढ़ाने चाहिए और वो जो बच्चे नहीं बढ़ा पाते वो आखिरी तक कॉन्फिडेंस टूट जाता है। दिसंबर के बाद वो इधर उधर घूमते हैं और सीकर में हांडते रहते हैं, जिसके कारण उनका पूरा मोटिवेशन लो हो जाता है और उनका फ्रेंड सर्कल भी कुछ इसी प्रकार का बन जाता है कि उनको कॉन्फिडेंस आता नहीं और आखिरी तक जाते जाते डिस्ट्रक्शन हो जाता है और सिंपल सी बात है, फिर एग्ज़ाम में जाते हैं वो ये सोच के जाते हैं कि अगले साल भी घर वालों का पैसा लगाना है।
अभी मेरे साथ में कृष्ण का ताऊ जी तो भी बातचीत कर हाँ जी नमस्कार जी।
हाँ जी नमस्कार साहब।
तो बताओ आज कृष्ण के बारे में खोल दो पोल पट्टी के को बच्चों।
देखो जी वो शुरू सुख माने टैलेंटेड बच्चों जो।
हम्म।
शुरू शुरू कोई चीज़ की लगनवती माने जी तोड़ मेहनत करतो। और सबसे बड़ो शरीर में दिचो अशोक ने इके पिताजी ने इके माता जी निका टेकल करे भी की शुरुआत से इके दिशा निर्देश बढ़िया दिया इने।
अच्छा।
और सब ये हौसला अफजाई के बार बार करता रहा। जिसो वो कहीं से आगा सो आगा आगा सो आगा कदम बढ़ातो रही हो।
तो अंकल जी थाने क्या लाग रही आज बेटा के बारे में?
देखो अच्छे ही लग रहे थे बस इन्हें एक ही बात कहता हूँ हमेशा कि भाई आपकी लाइफ बनाओ लो माँ कहीं कर लो। अच्छा पढ़ लो तो आपकी लाइफ बना लो नहीं तो ये डोलता डोलता और कीजिए।
हाँ जी ताई जी आप भी बताओ।
नमस्ते जी।
नमस्ते बताओ क्या हाल चाल इधर है?
बहुत अच्छे हैं।
कृष्ण के बारे में बताओ कि अभी घर रह रहे हो है तो काम कर रहे हो है घूम रहे हो ही है?
कृष्ण मेरा हमारे परिवार का सबसे लाडला बच्चा है कृष्ण, सबसे छोटा और सबसे लाडला और सबसे अच्छी उन्नति कर रहा है अभी।
हाँ।
अपने तो देखो फैमिली का नाम, इससे भी अच्छी खुशी हमारे परिवार का नाम, खूब लंबा चौड़ा परिवार है हमारा और उससे भी अच्छी उन्नति कर रहा है कि गांव का नाम रोशन कर रहा है।
खुद ने भी पता हो कि डॉक्टर बनाऊंगा अपन नीट की परीक्षा देंगा। कोरोना के अंदर क्या महसूस कर रहा है डॉक्टर के प्रति?
कोरोना के अंदर जैसे देखता था मैं, डॉक्टर जी जान से मेहनत कर रहे हैं ताकि उनके पेशेंट बच सके, वो ट्रीटमेंट ढूंढने का प्रयास कर रहे हैं और भी कई चीज़ें कर रहे थे और कई भी लोग डॉक्टर इलाज करते करते ही उनका भी देहांत हो चुका था, तो बुरा लगता था कि यार देखो डॉक्टर बन रहे हैं पर डॉक्टर्स के साथ क्या हो रहा है। फिर धीरे धीरे खुद को एहसास हुआ कि जब मेरी खुद की फैमिली के अंदर मेरी बुआ की डेथ हो गई कोरोना काल में, फिर खुद को लगा कि ऐसे अगर लोग मरते रहे तो जीवन तो सिक्योर है नहीं किसी का भी, हर फैमिली में से कोई ना कोई मरता है तो जीवन सिक्योर कहाँ है।
हम्म, बिल्कुल।
फिर मुझे लगा कि मुझे भी इसी फील्ड में जाके ऐसा कुछ काम करना है जिससे लोग कह सके कि डॉक्टर भगवान का ही रूप होते हैं।
गरीबा के बारे में क्या सोचो है?
गरीबों के बारे में सोचा है कि आजकल के जो ट्रीटमेंट होते हैं, जैसे कैंसर ही ले लीजिए, उसमें दस दस लाख, पंद्रह लाख, बीस लाख तो एक ही बार का इंस्टॉलमेंट लेते हैं सर्जरी के लिए। तो मैं यही चाहूँगा आगे जाकर भी कि जितना हो सके खुद की तरफ से जो लोग अफोर्ड नहीं कर सकते सर्जरी या इलाज को, उनके प्रति भावुक और उनका इलाज करूँगा।
बिल्कुल। तो मम्मी अपने साथ में ही मम्मी में भी बात कर लिया बच्चों पे यहाँ शुरुआत तो क्या को?
सिंसियर बच्चा है ये, ऐसे कम बोलता है ये, लेकिन ये ठीक था, शुरू से ही पढ़ाई में ठीक था ये। अपने मन से किया है, दोनों ने किया है, वो बड़ा वाला भी मन से किया है, इसी ने भी मन, इसने भी मन से।
तो थारी के दिल इच्छा है कि मैं बच्चा को यो करवाना चाहा?
मेरी तो इच्छा यही है डॉक्टर बन रहा है ना, अच्छा डॉक्टर बन रहा है ये, गरीबों की सेवा करे, जो भी अपने गांव के हैं उनका सम्मान करे, इसके पास जाए, अच्छा डॉक्टर बन जाए, उसके बाद में पहले उनकी सेवा करे।
ये इच्छा है मेरी।
लास्ट में जाता जाता अपने दर्शकों के कुछ कहना चाहूँगा।
दर्शकों को तो यही कहते जाऊंगा, जो भी कोई कंपटीशन की तैयारी कर रहा है वो एक ही टारगेट लेके चले, टारगेटों में भटके नहीं। अगर आपको इस एग्ज़ाम को क्लियर करना है तो उसको क्लियर ही करो। अगर हम सोचते हैं कि हम नीट भी क्लियर कर लेंगे, हम लैब असिस्टेंट भी क्लियर कर लेंगे, हम एग्ज-, मिलिट्री टाइप एग्ज़ाम लगती है मेडिकल की वो भी क्लियर कर लेंगे, तो कुछ भी नहीं हो पाता। एक चीज़ पे डटे रहो, वो निश्चित ही क्लियर होगी, चाहे कोई भी कंपटीशन की एग्ज़ाम हो, एसएससी हो, जेई हो, नीट हो, कोई भी।
तो भाई लगातार वीडियो के माध्यम से देखे कृष्ण की फैमिली कन में आया बातचीत तय करी, तो वीडियो से लाइक कमेंट जरूर करियो। जय हिंद, जय राजस्थान, राम राम जी।